देखो एक बात बता दे, चाचा जी का शरीर वही है, मन यही है। देखो एक बात बता दे, चाचा जी का शरीर वही है, मन यही है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूँ दिव्यांशु। आपको याद होगा कुछ दिन पहले बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम आरजेडी नेता Tejashwi Yadav ने रोहिणी आचार्य के साथ बैठकर उन्होंने एक बयान दिया था। चुनावी जनसभा को संबोधित करने पहुँचे थे सारण में और उस दौरान उन्होंने नीतीश कुमार को लेकर बड़ा बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि सीएम नीतीश कुमार का तन एनडीए की तरफ है लेकिन उनका मन यहीं पर है। और आपने देखा भी होगा जितनी भी चुनावी जनसभा को तेजस्वी ने संबोधित किया तो सीएम नीतीश कुमार को लेकर काफी नरम दिखे। पीएम मोदी और केंद्र की बीजेपी सरकार पर जमकर हमला बोलते हुए नजर आते हैं, लेकिन सीएम नीतीश पर कुछ कहने से बचते हैं, उन पर नरम ही दिखते हैं, कहते हैं कि हम उनका सम्मान करते हैं, आगे भी करते रहेंगे। और उस बयान पर कि उनका मन इधर है, इस पर आज सीएम नीतीश ने चुप्पी तोड़ी है। सीएम नीतीश ने गोपालगंज में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि बीच में हम दो बार उन लोगों को मौका दिए, वो लोग इधर से उधर कर रहे थे तो हमने उन्हें छोड़ दिया, हटा दिया और अब कहीं भी जाने का सवाल ही नहीं उठता है। बीजेपी के साथ हम पहले से हैं, उन्नीस सौ पंचानवे से हैं और अब वापस अपने पुराने जगह पर आ गए हैं और कहीं नहीं जाएँगे। तो सीएम नीतीश ने तेजस्वी के उस बयान पर आज पलटवार कर दिया है और सीएम नीतीश ने स्पष्ट कर दिया है कि वो कहीं नहीं जाने वाले हैं, बीजेपी के साथ ही रहेंगे। लेकिन चर्चा तेज है कि लोकसभा चुनाव के बाद कुछ भी हो सकता है। अगर एनडीए के पाले में उतनी सीटें नहीं आई और उम्मीद के मुताबिक रिजल्ट नहीं आया तो फिर सीएम नीतीश कुमार पाला बदल सकते हैं एक बार फिर से। ये चर्चा तेज है पटना में, अब देखिए क्या होता है। लेकिन सीएम नीतीश ने आज स्पष्टीकरण स्पष्ट कर दिया कि वो कहीं नहीं जाने वाले, बीजेपी के साथ ही रहेंगे। सुनिए नीतीश कुमार ने क्या कुछ कहा है गोपालगंज में।
और 2005 में हम लोग एक साथ काम किए। अब बीच में तो दो बार इन लोगों को मौका दे दिए थे, अब वो गड़बड़ करता था तो उसको हटा दिए, और इस बार भी उसको दे दिए थे मौका, और जब गड़बड़ कर रहा था तो उसको हटा दिए। और अब कभी इधर उधर हम नहीं जाएँगे, हम भाजपा के साथ ही पहले से हैं, सब दिन के लिए हम रहेंगे। और ये सब जो गड़बड़ करता है, अभी भी हमको लोग बता रहे हैं कि आके बोलता है कि हम लोग क्या कह रहे हैं, वो सब क्या किया है, उसको क्या मतलब है? आप बताइए तो जिसको बनवा दिए थे शुरू में तो क्या किया, नौ गो बाल बच्चा पैदा किया है, और सात दिन के सात महीना के बाद उसको मौका नहीं लगा तब बीवी को बनवा दिया।
और उसके बाद बेटी बेटा यही सब करता। और हम लोग भी उसको लेते रहे और बहुत चीज समझाए थे, तो आजकल बोल रहा है उसको क्या मामला है? जो कुछ भी काम किया गया वो हम लोग काम किया है कि वो लोग काम किया है? वो बोलेगा कि हम लोग करते हैं, कुछ ही करेगा, कुछ थोड़ी किया है। जब गड़बड़ कर रहा था इधर उधर तब फिर हम हटवा दिए और पुरानी जगह पर हम चले गए। इसीलिए इन लोगों का आप प्रचार प्रसार जो करता रहता है, आज जानते हैं यहां तक कम, लेकिन दिल्ली वाले अखबार में खास करके अंग्रेजी वाले में वो सब का खूबे छपता रहता है। और तक कहां से छपवाता है, किस लिए छपता है, और क्या लोग जानता है, कौन काम किया है, कब पैदा हुआ, कौन पैदा किया, कौन काम किया। और नौ वो नहीं पैदा करता तब पैदा होता। तो यही सब तो हालत है इन लोगों का। तो इन लोगों का कोई ठिकाना है जी, बिना मतलब का बात करते रहता है। और आप बताइए क्या हाल था इन लोग का 2005 से पहले क्या स्थिति थी? शाम के बाद कोई घर से निकलते थे डर के मारे लोगों की क्या स्थिति थी? पांच तक का याद रखिए। अभी तो नए लोग हैं, 18 साल पुराना बात हो गया, बच्चा सब आ गया, अब इस बार तो वोटर भी हो रहा है। लेकिन अब आप समझ लीजिए कि क्या हाल था। कोई बच्चा घर, कोई भी आदमी घर से निकलता था, अब पढ़ाई कहां हो पाती थी, कोई ठीक से पढ़ाई नहीं हो पा रही थी। आई लोग बात करता है मुस्लिम का वोट कहता है कि उनका है, और हिंदू मुस्लिम का झगड़ा करते रहता था। हम लोग आए तो कभी झगड़ा होने दिए? हम लोग अब भाजपा ही ना साथ थे जी। आई लोग जब था ये कांग्रेसी या उसके बाद वाला जो आया तो सबसे तो झगड़े होते ही रहा। लेकिन हम लोगों का तो आने के बाद हम लोगों ने कभी कोई झगड़ा नहीं होने दिया। अब आप समझ लीजिए, बहुत कम बच्चे पढ़ते थे।
सुना आपने, CM Nitish Kumar को गोपालगंज में जनसभा को संबोधित करने पहुंचे थे और इस दौरान उन्होंने आरजेडी सुप्रीमो Lalu यादव पर कटाक्ष किया, निशाना साधा। उन्होंने कहा कि क्या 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 किया Lalu यादव ने, बिना नाम लिए उन्होंने Lalu यादव पर तंज कसा। उन्होंने कहा कि बस यही किया कि नौ नौ बच्चे पैदा कर लिए और आजकल कहते फिरते हैं तेजस्वी यादव को लेकर। उन्होंने कहा, वहां भी उन्होंने नाम नहीं लिया तेजस्वी का, लेकिन कह दिया कि कहते रहते हैं कि नौकरी दी, काम इतना किया, लेकिन क्या किया है, पहले क्या स्थिति थी, हमने सब कुछ किया है। तो अंदाज बड़ा ही नीतीश का आज आक्रामक दिखा, आक्रामक दिखे Tejashwi Yadav Lalu परिवार पर, लेकिन तेजस्वी यादव नरम हैं अभी भी। तो क्या नीतीश कुमार पाला बदल सकते हैं? नीतीश कुमार ने कह दिया है भले ही कि वो बीजेपी के साथ ही रहेंगे, लेकिन इससे पहले भी उन्होंने कहा था, जब बीजेपी, जब आरजेडी के साथ आए थे, महागठबंधन में आए थे, तब उन्होंने कहा कि मर जाएंगे लेकिन बीजेपी में नहीं जाएंगे। लेकिन हुआ क्या, बीजेपी में वो आए। तो राजनीति में कुछ भी संभव है और नीतीश कुमार के लिए तो कुछ भी कहना बिल्कुल ही सही नहीं होगा, अनप्रडिक्टेबल हैं बिल्कुल नीतीश कुमार, क्या करेंगे ये उनको भी शायद नहीं पता है। तो फिलहाल के लिए इतना ही, तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।